हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग 2021 jee mains का एस ब्लॉक के फरवरी और मार्च के क्वेश्चंस को हम लोग कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं one by one. Let's start with the first question. Given below are two statements. Statement first बोल रहा है both C A C L two dot six H two O and M G C L two dot eight H two O. ये एट नहीं होगा, ये भी सिक्स होना चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं चेंज नहीं करता हूँ, जिस फॉर्मेट में दिया है उसी फॉर्मेट में लेके चल रहा हूँ। C A C L two dot six H two and M G C L two dot eight H two O undergoes dehydration on heating. पहला ये स्टेटमेंट, और स्टेटमेंट टू है B O is amphoteric whereas the oxide of other elements of same group are acidic. तो ये स्टेटमेंट तो खैर गलत हो गया। बी ओ एम्फोटेरिक सही है, लेकिन जो अदर एलिमेंट्स हैं इसी ग्रुप के वो बेसिक होंगे, क्योंकि जो मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक होते हैं, ठीक है। मेटल के ऑक्साइड जो एस ब्लॉक के मेटल के ऑक्साइड हैं वो बेसिक होते हैं एक्सेप्ट बी ओ, ये एम्फोटेरिक होता है। तो ये स्टेटमेंट तो खैर फॉल्स हो गया। इसमें आते हैं, वो ये कह रहा है कि दोनों ही डिहाइड्रेशन होते हैं ऑन हीटिंग पे, ये स्टेटमेंट गलत है। इसके लिए मैंने थ्योरी यहाँ पे लिख दी है। फर्स्ट टू जो होते हैं ये हाइड्रोलाइज हो जाते हैं। हाइड्रोलाइज का मतलब मैं बता रहा हूँ। पहला दो B C L two dot four H two O and M G C L two dot six H two O, ये हाइड्रोलाइज होता है हीटिंग पे। हाइड्रोलाइज का क्या मतलब है उसको लेने के लिए मैंने एक example M G C L two का ले लिया। जब आप इसको हीट करोगे तो इससे एक वाटर हट जाएगा और इस सिक्स वाटर में से एक वाटर उसके साथ इसका रिएक्शन होगा, तो सिक्स में से एक चला गया तो पाँच यहाँ पे रह गए, और ये इसके साथ रिएक्ट करके M G O plus two H C L बना देगा। तो जो वाटर के साथ रिएक्शन होता है ना, खुद के वाटर के साथ, इसी को हम कहते हैं हाइड्रोलाइसिस। इसीलिए ये जो होगा इट विल अंडरगोज हाइड्रोलाइसिस। तो एम जी सी एल टू तो हाइड्रोलाइसिस होगा, हाँ, B C L, B C L two और M G C L two hydrolyse होगा, बाकी सी ए एस आर और बी ए ये डिहाइड्रेट होंगे। डिहाइड्रेट का मतलब है सिंपली वाटर बाहर आ जाएगा इसमें से। तो जैसे C A C L two dot six H two O heat करते ही कोई वाटर के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, वाटर अलग हो गया और सी ए सी एल टू बच जाएगा सॉलिड फॉर्म में। तो ये बेसिक डिफरेंस है इन दोनों की हाइड्रोलाइसिस और इन दोनों का डिहाइड्रेशन। तो अब हम आगे बढ़ते हैं इसके बेसिस पे। तब तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। इसके लिए तो ये स्टेटमेंट वैलिड है, इसके लिए वैलिड नहीं है, दैट्स वाई पूरा स्टेटमेंट गलत हो गया। तो बोथ आर फॉल्स, यही होगा इसमें। तो देखते हैं कौन सा है। Both statement one and statement two are false, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, सेकेंड क्वेश्चन है, the hydride can be used as an oxidising agent, sodium hydride can be used as oxidising agent. तो मैं इसमें बता देता हूँ, सोडियम हाइड्राइड तो क्या कोई भी हाइड्राइड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं हो सकता है। हाइड्राइड में क्या क्या है, L I A L H four organic के ये सब है। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, हाइड्राइड में एक चीज़ कॉमन है, H minus one oxidation state में होगा, एच माइनस वन में है। यहाँ मैं ठीक से लिख दूँ इसे, हाइड्रोजन जो है वो माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो L I A L H four हो गया, N A B H four हो गया, एन ए एच जो यहाँ पे स्टेटमेंट में यूज़ किया गया है, कैल्शियम हाइड्राइड, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं हाइड्राइड के। तो ये सारे रिड्यूसिंग एजेंट है, जो भी एच दिया तो वो एच अटैच करेगा और एच का एडिशन जो होता है वो रिडक्शन होता है। तो दे आर रिड्यूसिंग एजेंट, सामने वाले को हाइड्रोजन अटैच करके रिड्यूस करेंगे। इसके अलावा डायरेक्ट हाइड्रोजन प्लैटिनम, पैलेडियम और निकल में, या फिर आप जिंक के साथ एच सी एल ले लो तो Z N C L two plus H two देगा, इससे भी हाइड्रोजन मिल जाएगा। तो डायरेक्ट एच टू वाले स्पीशीज़ भी रिड्यूसिंग एजेंट हैं। ऐसे ही S N H C L जो कि एन ओ टू को एन एच टू में कन्वर्ट करने में यूज़ होता है। तो these all are reducing agent, ना कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो पहला स्टेटमेंट तो इसीलिए गलत हो गया और उसका सारे डिटेल्स मैंने बता दिए। It's not only sodium hydride but all metal hydrides वो सारे होंगे, एंड डायरेक्ट हाइड्रोजन जो दे रहे हो रिएक्शन के बाद वो भी रिड्यूसिंग एजेंट होंगे। नेक्स्ट कह रहा है the lone pair of electron on nitrogen in pyridine makes it basic, बिल्कुल सही है। लुईस बेस का डेफिनेशन ही होता है कि उसके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, और ORGANIC CHEMISTRY में nitrogen with the lone pair is Lewis base. तो इसी लोन पेयर के कारण पायरिडीन बेसिक होता है। इसने एज इट इज़ ये स्टेटमेंट मेंशन कर दिया, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन हाँ ऊपर से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो पहला गलत, दूसरा ट्रू, थर्ड ऑप्शन करेक्ट। आते हैं next, correct order of conductivity of ions in water. तो देखो ये कंडक्टिविटी से रिलेटेड है, तो इसकी मैंने पूरी थ्योरी यहाँ पे बगल में लिख दी है, क्योंकि कंडक्टिविटी दो मीडियम में पूछे जाते हैं, तो दोनों ही मैंने यहाँ पे लिख दिया है। पहला है फ्यूज्ड या मोल्टन स्टेट में। तो फ्यूज्ड या मोल्टन का मतलब होता है आयन लो, इतना गर्म करो कि वो पिघल जाए, कोई पानी वानी नहीं है। तो कहानी एक ही होती है, जो कंडक्टिविटी होती है साइज़ पर डिपेंड करती है। जितना छोटा साइज़ होगा उतना तेज़ी से भागेगा, क्योंकि कम पार्टिकल से कोलाइड करेगा, आराम से भाग पाएगा। जैसे जंगल में ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं, उसमें से हाथी को भागने में दिक्कत होगी क्योंकि पेड़ों के बीच से निकलना मुश्किल होगा, लेकिन चूहा भाग जाएगा। तो उसी तरह से जो जितना छोटा साइज़ का होगा उतना ही फास्ट भागेगा। तो अगर मोल्टन या फ्यूज्ड में पूछा जाए तो हमें पता है लिथियम का साइज़ सबसे छोटा है, क्योंकि ऊपर से नीचे ग्रुप वन में आएंगे साइज़ बढ़ता जाएगा, तो इसकी कंडक्टिंग पावर सबसे ज़्यादा होगी और ग्रेजुअली आरबी तक कम होती चली जाएगी।
लेकिन जब हम एक्वा सॉल्यूशन में बात करेंगे तो एक्वा सॉल्यूशन में क्या होगा, जो आयंस होंगे वो हाइड्रेट हो जाएंगे। हाइड्रेट का मतलब यहाँ पे मैंने बता दिया, मान लो एक एम प्लस है, ये हाइड्रेट हो रहा है, तो इसका मतलब ये वाटर के ओ, ओ नेगेटिव के साथ, जो वाटर का ओ पे डेल्टा नेगेटिव आएगा, इस पे डेल्टा प्लस आएगा ना, इसके साथ ये इंटरेक्ट करेगा और इस तरह से इंटरेक्शन के कारण बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल इसको चारों तरफ से सराउंड कर लेंगे। और इस सराउंडिंग के कारण इसके सेंटर से जो आउटर मोस्ट लेयर है उसका जो डिस्टेंस होगा, इसको हम कहते हैं हाइड्रेटेड रेडियस। तो एक्वा सॉल्यूशन में ये हाइड्रेटेड रेडियस डिसाइड करेगा कि किसकी कंडक्टिंग पावर क्या होगी, ठीक है। और ये जो हाइड्रेटेड रेडियस है ये डिपेंड करता है charge by volume, volume actual वाला, ऐसा नहीं कि हाइड्रेटेड वॉल्यूम नहीं लेना है, एक्चुअल ये वाला वॉल्यूम लेना है। तो चार्ज तो आप सभी में देख लो, वो तो वन प्लस है, चाहे लिथियम हो सोडियम हो, सभी पे वन पॉजिटिव चार्ज है, लेकिन लिथियम का वॉल्यूम सबसे कम है, इसीलिए उसकी हाइड्रेटेड रेडियस सबसे ज़्यादा होगी। तो जब हम हाइड्रेटेड रेडियस की बात करेंगे तो लिथियम के चारों तरफ लेयर बने तो इसमें बहुत सारे लेयर बन जाएंगे लिथियम में, सोडियम में थोड़ा सा कम क्योंकि इसकी चार्ज बाय वॉल्यूम रेशियो कम है, के में और कम, आरबी में और कम, तो इससे क्या हो रहा है, हाइड्रेटेड रेडियस कम होता चला जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रेटेड रेडियस आप देखोगे ये सबसे ज़्यादा है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कम होता चला गया। तो इसका अब की बार हाइड्रेटेड साइज सबसे ज़्यादा है, तो जब पानी में आप बात करोगे तो लिथियम की कंडक्टिंग पावर कम हो जाएगी और आरबी की सबसे ज़्यादा हो जाएगी कंडक्टिंग पावर। ये मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट कर दिया है। तो दोनों में फ़र्क आपको दिख गया होगा, क्या फ़र्क है। जब आप मोल्टन या फ्यूज में बात करोगे तो एटॉमिक साइज डिसाइड करेगा, और जब एक्वा सॉल्यूशन में बात करोगे तो हाइड्रेटेड साइज डिसाइड करेगा। तो इसीलिए इसने एक्वा सॉल्यूशन में पूछा है, तो मोस्ट कंडक्टिंग जो हो जाएगा इस केस में वो आरबी हो जाएगा। अच्छा, एन ए से शुरू किया है मैंने, एल आई का एग्जांपल लेके समझा दिया है। <clears throat> तो सबसे ज़्यादा जो हो जाएगा वो सी एस हो जाएगा, तो ये सीक्वेंस आ जाएगा। हाइड्रेटेड रेडियस जो डिसाइड करेगा, एल आई प्लस से ज़्यादा, एल आई प्लस का हाइड्रेटेड रेडियस ज़्यादा है तो इसलिए इसकी कंडक्टिंग पावर कम होगी, और फिर L I N A K R B plus and C S plus सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि इसका साइज़ हाइड्रेटेड सबसे छोटा होगा। तो that's why second option is valid in this case. Next आते हैं, कह रहे the functional group that is responsible for ion exchange property of cation and anion exchange resins respectively are. देखो एक ही चीज़ है, कटायन के का मतलब होता है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो, जैसे ये सारे कटायन हैं, इसको कौन खींचेगा, जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा। तो इसके लिए एसिड ग्रुप लेना पड़ता है, बहुत बड़े बड़े अल्काइल ग्रुप के साथ सी ओ नेगेटिव ग्रुप ले लो या S O three negative group ले लो। और ये कब आएगा, जब इसके साथ आप इसका कॉरस्पॉन्डिंग एसिड लोगे। तो इन दोनों में से कोई एक होना चाहिए कटायन के लिए। और एनायन में सल्फेट वगैरह को अलग करने की बात होती है, तो इसको अलग अगर करना है, ठीक है, तो इसके साथ आपको क्या लेना होगा, पॉजिटिव आयन, नेगेटिव है तो पॉजिटिव आयन, और पॉजिटिव आयन के लिए हम R N H three plus ये सब लेते हैं, तो इसके लिए original compound R N H two होगा।
तो इसका मतलब एक में आर एन एच टू और एक में R S O three H, यही होना चाहिए, तो फर्स्ट ऑप्शन मैच कर जाएगा। एस ओ थ्री एच और एन एच टू दिया हुआ है। हालांकि ये भी हो सकता था आर सी ओ एच, अगर वो ऑप्शन भी होता तो उसे भी हम मार्क करते हैं। नेक्स्ट आते हैं, ये सॉल्वे प्रोसेस से रिलेटेड है। कह रहा है कि one of the by product form during the recovery of ammonia from Solvay process is. तो पहले मैं बताता हूँ कि सॉल्वे प्रोसेस है क्या। इसमें हम क्या करते हैं, हमारे पास सैचुरेटेड सी ओ टू का सोल्यूशन होता है, aqua solution, C O two plus H two O है, और इसके साथ हम अमोनिया की बबलिंग कराते हैं, एन एच थ्री इसमें डिज़ोल्व करते हैं। तो इसमें जो रिएक्शन होगा, ठीक है, N H three plus C O two plus H two O, ये मिल के बनाएगा N H four H C O three, ये फॉर्म करता है सॉल्वे प्रोसेस में। इसके बाद इसको हम ट्रीट करेंगे नमक से, एन ए सी एल। जैसे यहाँ पे एन ए सी एल से ट्रीट करोगे तो ये बना देगा N A H C O three plus N H four C L. ये सॉलिड होने के कारण फिल्टर होके निकल जाता है और फिर इसकी हीटिंग से हम N A two C O three बनाते हैं। इसको हीट करेंगे तो ये N A two C O three दे देगा, साथ में H two O plus C O two बाहर हो जाएगा। अब कहानी है कि इससे अमोनिया की रिकवरी कैसे करेंगे। तो इसको पहले आपको ऐसे देखना है कि ये है क्या। ये है N H three plus H C L. तो अमोनिया की रिकवरी करने के लिए आपको एच सी एल को कंज्यूम करना होगा। तो एच सी एल को कंज्यूम करने के लिए हमें बेस लेना होगा। तो बेस जो हम लेते हैं वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं। जैसे हम ये बेस लेंगे, ये बेस एच सी एल से रिएक्ट करके सी ए सी एल टू बना देगा, ठीक है, प्लस एच टू ओ बना देगा और साथ में अमोनिया फ्री हो जाएगा, क्योंकि इससे ये एच सी एल खींच लेगा, अमोनिया को फ्री कर देगा। तो यही जो सी ए सी एल टू है यही बाई प्रोडक्ट होगा अमोनिया रिकवरी में, सॉल्वे प्रोसेस में। तो सॉल्वे प्रोसेस कोई पूछे कहाँ तक है, तो Solvay process is till here. उसके बाद अमोनिया रिकवरी का प्रोसेस है, ये अमोनिया रिकवरी का प्रोसेस है। तो that's why third option is valid in this case. Next आते हैं, यहाँ पे भी मैंने इसका डिटेल लिख दिया है साइड में। ये ब्लीचिंग पाउडर है, ठीक है। देखो सभी का मैंने एक बार डिटेल लिख दिया, इन सब का आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो, क्योंकि हर जगह जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है उसको मैं एक जगह लेके आ जाता हूँ। तो जो जो कंपाउंड्स उसके बारे में क्या जानना है, तो देखो ब्लीचिंग पाउडर, क्लोरीन को जब आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में डिज़ोल्व करोगे तो फिर ब्लीचिंग पाउडर बनता है, C A C L two and C A O C L, ठीक है, C A O C L whole twice, यही ब्लीचिंग पाउडर है। तो ये रिएक्शन पता होना चाहिए कि इन दोनों से के रिएक्शन से ये फॉर्म होता है। ये स्लेक्ड लाइम है।
दूसरा है जिप्सम। जिप्सम की स्टोरी है, इसी से प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। तो जिप्सम को अगर आप 393 केल्विन से कम टेम्परेचर पे हीट करोगे तो ये पार्शियली डिहाइड्रेट होगा। तो पार्शियली डिहाइड्रेट होके ये आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस देगा। लेकिन अगर आप इसको 393 केल्विन से ज़्यादा, यानी 20, ये हो गया 120 डिग्री सेंटीग्रेड, 393 केल्विन से ज़्यादा पे हीट करोगे तो पूरा पानी निकल के सिर्फ सी एस ओ फोर रह जाएगा। इसको कहते हैं डेड बर्न प्लास्टर। ये भी बहुत पूछा जाता है और ख़ास करके टेम्परेचर इज़ स्पेशली इंपॉर्टेंट। तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं सी ए ओ। सी ए ओ की सारी स्टोरी मैंने यहाँ पे लिख दी है, इतना है सी ए ओ, बहुत इंपॉर्टेंट है। सी ए ओ को पहले तो क्विक लाइम कहते हैं और इसको पानी में जब हम डिज़ोल्व करेंगे तो slaked lime, calcium hydroxide slaked lime बनेगा। इसके यूजेस इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या यूजेस हैं। पहला तो यूज़ है कि ये एन ए ओ एच के साथ रिएक्ट करके N A two C O three देता है, तो इसीलिए manufacturing of N A two C O three from N A O H में इसको यूज़ करते हैं। प्योरीफिकेशन ऑफ शुगर में यूज़ होता है, बहुत इंपॉर्टेंट ये, शुगर की प्योरीफिकेशन में इसको यूज़ किया जाता है। और तीसरा है सीमेंट का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होता है C A O, fifty to sixty percent calcium oxide होता है क्विक लाइम। उसके बाद sand, silica, S I O two जो होता है ना, ये सैंड है, ये twenty to twenty five percent और रेस्ट ये सब होते हैं A L two O three, M G O, F E two O three, S O three, ये सब रेस्ट क्वान्टिटी में होते हैं। तो ये सी ओ का डिटेल हो गया, बस इतना ही ध्यान रखना है, कोई क्वेश्चन मिस नहीं होगा। N C E R T based है सारी प्रॉपर्टीज़। नेक्स्ट आते हैं सी ए सी ओ थ्री के बारे में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या क्या है, इसको ये लाइमस्टोन, चौक या मार्बल, इन सब में यही प्रेजेंट होता है। सी ए सी ओ थ्री के थाउजेंड तक हीट करोगे तो C A O plus C O two बनता है। ये जो होता है इसको हम यूज़ करते हैं as a flux in iron industry. Iron के एक्सट्रैक्शन, जो प्योरीफिकेशन होता है ना, आयरन का एक्सट्रैक्शन, उसमें हम इसको एज अ फ्लक्स यूज़ करते हैं। जो आयरन में मिट्टी उट्टी होती है उसके साथ ये रिएक्ट करता है और C S I O three देता है। अब यूजेस क्या है, C S C O three and M G C O three flux in metallurgy, जो अभी मैंने बताया आयरन इंडस्ट्री वही आ गया, मेटलर्जी में एज अ फ्लक्स यूज़ होता है। हाई क्वालिटी पेपर बनाने में सी ए सी ओ थ्री को हम यूज़ करते हैं, तो दूसरा ये यूज़ है। तीसरा है C A C O three anti acids का काम करता है। एंटा एसिड का मतलब एसिडिटी वगैरह हो जाता है ना, तो सी ए सी ओ थ्री का सस्पेंशन कंज्यूम करने से एसिडिटी ख़त्म हो जाती है। एंटा मतलब जो अपोजिट हो एसिड का। तो इसमें और भी बहुत सारे कंपाउंड होते हैं एंटा एसिड में, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी होता है, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड भी होता है, वो सभी एंटा एसिड के काम करते हैं। जो बेसिक होते हैं वो सब काम कर जाते हैं। टूथपेस्ट, ठीक है, टूथपेस्ट में यूज़ करते हैं, च्यूइंग गम में यूज़ करते हैं, फिलर्स इन कॉस्मेटिक में यूज़ किया जाता है। तो these are the application of C A C O three. तो अब आते हैं इस क्वेश्चन पर अटैक करते हैं। इस क्वेश्चन में इतना डिटेल ज़रूरत नहीं होगा, लेकिन अब आ रहे थे ये सारे कंपाउंड तो सारा चीज़ मैंने बता दिया। तो ये जो कंपाउंड है इसका मैच तो हो जाएगा ब्लीच, ब्लीच, यही ब्लीचिंग पाउडर है। इसका मैच हो जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस से। सी ओ मैंने बता दिया सीमेंट का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है, और सी ए सी ओ थ्री तो एंटा एसिड की तरह यूज़ होना है। तो एवरीथिंग इज़ मैच्ड नाउ। इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ से ढूंढ लेंगे कौन सा ऑप्शन होगा। वैसे देख लेते हैं, पहला का फोर नहीं, पहला का थ्री, दूसरा का four, three four, third option आ गया। नेक्स्ट आते हैं सेवेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यहाँ पे है, देखते हैं क्या है। टू स्टेटमेंट्स दिया हुआ है, एक को असर्शन कह रहा है and other is labelled as reason R. अब असर्शन है during the boiling of water having temporary hardness M G H C O three is converted to M G C O three. बिल्कुल सही है, एकदम सही है। देखो टेम्प्रेरी हार्डनेस में क्या होता है, बाइकार्बोनेट होते हैं, चाहे कैल्शियम के होंगे या मैग्नीशियम के होंगे, होल टू। और इसको जब आप हीट करोगे तो ये फॉर्म होगा C A C O three plus H two O plus C O two, fix एकदम, ठीक है। इसको भी हीट करोगे तो M G C O three plus H two O plus C O two, तो यही फॉर्म होता है और ये प्रेसिपिटेट बन के बाहर आ जाता है और हार्डनेस रिमूव हो जाती है। तो इसने एम जी वाला रिएक्शन लेके पूछा है कि क्या इसमें कन्वर्ट होता है, तो दिस स्टेटमेंट इज़ करेक्ट। अब दूसरा है the solubility product of M G O H whole two is greater than M G C O three. ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है क्योंकि एम जी सी ओ थ्री की तो सॉल्युबिलिटी ना के बराबर होती है, घुलेगा ही नहीं, ये तो प्रेसिपिटेट बन के बाहर निकल जाएगा। तो इसकी सॉल्युबिलिटी ना के बराबर है, इसलिए सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट भी ना के बराबर होगा। तो जब आप M G O H whole two से कंपेयर करोगे तो इसकी सॉल्युबिलिटी भी ज़्यादा होगी, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट भी ज़्यादा होगा। तो that's why this statement is also correct. लेकिन इन दोनों का कोई लेना देना नहीं है आपस में। तो first one is correct, second one is correct, but second is not the explanation. Next, the secondary valency and the number of hydrogen bonded water molecules in C U S O four H two O R. देखो ये जो कॉम्प्लेक्स होता है कॉपर का कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है, ये ऐसे होता है C U S two O whole four S O four dot H two O, ठीक है। अब इसका देखते हैं कि होगा कैसे, how it will be present here. तो ये कॉपर है, कॉपर के साथ जो वाटर होता है ये कोऑर्डिनेटेड होता है, ओ, ये भी कोऑर्डिनेटेड है एच एंड एच। इसके बाद जो दूसरा वाटर मॉलिक्यूल है ये इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डेड होता है। इसी तरह से ये कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है कॉपर टू प्लस का। So this is what is there. तो एक वाटर मॉलिक्यूल कोऑर्डिनेटेड होता है, हाइड्रोजन बॉन्डेड होता है और चार कोऑर्डिनेटेड होते हैं। तो यही जो कोऑर्डिनेटेड होते हैं ना, लीगेंड की तरह जो काम कर रहे होते हैं, यही होती है सेकेंडरी वैलेंसी। तो सेकेंडरी वैलेंसी इसमें कोई वन टू थ्री फोर, वैसे ये ट्वेल्थ का चैप्टर है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का, बाय मिस्टेक यहाँ पे ये क्वेश्चन आ गया है, इसका तो एस ब्लॉक से कोई लेना देना नहीं है, तो ऐसे मैंने बता दिया इसको। तो ये four and one will be the answer for this. Next आते हैं, ये यूजेज है ये सारे मेटल का। तो मैंने एन सी ई आर टी से फिर से वही एक्टिविटी एन सी ई आर टी से इन मेटल्स का एस ब्लॉक का जो जो एन सी ई आर टी ने दिया है उसको निकाल के दे दिया, क्योंकि मेंस एग्जैक्टली इसी को लैंग्वेज में उठा के पूछ देता है। तो देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहला है L I N P B, इसको वाइट मेटल कहते हैं और ये बेयरिंग, मोटर इंजन के बेयरिंग बनाने में यूज़ होता है एल आई और पी बी का। L I A L, aluminium आ जाए तो एयरक्राफ्ट एक ही चीज़ है, तो ये एयरक्राफ्ट पार्ट्स में यूज़ होता है। एल आई और एम जी आर्मर प्लेट्स बनाने में यूज़ होता है। लिथियम ये इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में यूज़ होता है। तो इतने हो गए लिथियम के एप्लीकेशंस। सोडियम में आ जाते हैं, लिक्विड सोडियम कूलेंट की तरह होगा फास्ट ब्रीडर न्यूक्लियर रिएक्टर में, तो ध्यान रखना सोडियम लिक्विड कूलेंट की तरह यूज़ होगा फास्ट ब्रीडर न्यूक्लियर रिएक्टर में। एन ए और पी बी का एलॉय जो होगा वो टेट्रा इथाइल लेड इसे कहते हैं, ये एंटी नॉकिंग एजेंट होता है। और अब तो खैर लेड फ्री पेट्रोल आ रहा है तो अब इसका यूज़ बंद हो गया है, पहले जो लेड वाले पेट्रोल होते हैं उसमें इसको मिलाया जाता था, तो एंटी नॉकिंग एजेंट होता है ये। के के का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है के सी एल जो फर्टिलाइज़र में यूज़ होता है, और के ओ एच को सॉफ्ट सोप के लिए यूज़ किया जाता है, और सीजियम फोटोकेमिकल सेल्स में यूज़ होता है। तो इतना है, इसको आप स्क्रीनशॉट लेके रख लोगे तो ये बहुत हेल्पफुल है। इसी से सारे क्वेश्चन जो दो तीन साल के क्वेश्चन है सब इसी से आते हैं। नेक्स्ट है बी, कॉपर और बी का जो एलॉय होगा वो हाई स्ट्रेंथ स्प्रिंग बनाने में यूज़ होता है, ठीक है। नेक्स्ट है बी, बी को एक्स, वही बेरिलियम को एक्सरे ट्यूब विंडो में भी हम यूज़ करते हैं। मैग्नीशियम में एम जी ए एल का जो एलॉय होगा ये तो एयरक्राफ्ट में यूज़ होगा। एम जी जो होता है ये फ्लैश पाउडर एंड बल्ब जो कि बॉम्ब एंड सिग्नल्स में यूज़ होता है, बॉम्ब्स और सिग्नल्स में यूज़ किया जाता है इसको। तो ये सारे टर्म्स आपको ध्यान में रखने हैं। M G O H whole two इसका नाम होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये भी एक एंटासिड है। M G C O three toothpaste में यूज़ होता है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखना है। सी ए सी ओ थ्री भी टूथपेस्ट में यूज़ हो रहा था।
मेटल एक्सट्रैक्शन में यूज़ होता है कैल्शियम को। जब कार्बन रिडक्शन पॉसिबल ना हो तो हम कैल्शियम रिडक्शन कराते हैं, तो कैल्शियम को मिक्स करके हम ऐड कर देते हैं तो कैल्शियम मेटल को रिड्यूस करके फ्री मेटल बना देता है, तो मेटल एक्सट्रैक्शन में यूज़ करते हैं। और कैल्शियम और बेरिलियम जो मेटल का एलॉय होगा, ठीक है, ये मिक्सचर है, एलॉय नहीं कहेंगे इसको, मिक्सचर कहेंगे। कार्बन और बे-, बेरिलियम को हम ऐड करते हैं, मान लो किसी चैम्बर में हाई डिग्री ऑफ वैक्यूम करना है तो थोड़े बहुत नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मान लो उसमें बच गई, एयर रह गई है, तो इसको हम ऐड करते हैं, थोड़ा गर्म करते हैं, तो ये दोनों मेटल्स का उसमें बचे हुए ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से रिएक्ट करके high degree of vacuum generate कर देंगे। तो वही है remove air from vacuum tube में इसको यूज़ किया जाएगा। आर ए रेडियोथेरेपी जो कि ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर होता है, आर इसमें भी है, आर इसमें भी है, तो ऐसे याद रख लोगे, पहला लेटर आर ए है, तो radium is for the radiotherapy. तो ये दो लिस्ट है। अब ये पूरा क्वेश्चन उसी पे बेस्ड है, पूरा एन सी ई आर टी से मैंने लिया है और ये एन सी ई आर टी बेस्ड ही है। देखो पहला है ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर, ये तो आर ए के साथ जाएगा, अभी हमने देखा था। बी मैंने बता दिया है कि, अ, विंडोज़ ऑफ एक्सरे ट्यूब में यूज़ होता है, उसी लिस्ट में है। यह है बेयरिंग ऑफ मोटर इंजन, ये तो हमें पता है लिथियम से मैच करेगा, तो यहाँ पे तो कोई है ही नहीं लिथियम, तो इसीलिए ये किसी के साथ मैच नहीं होगा, ठीक है। इनकैंडेटरी बॉम्ब्स एंड सिग्नल, तो ये जाएगा एम जी के साथ। एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल जो अभी मैंने बताया था कि एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल में यूज़ होता है जब कार्बन रिडक्शन फेल हो जाता है, तो उस केस में हम कैल्शियम ऐड करेंगे, तो एग्जैक्ट मैच हो गया। तो इसका हम ऑप्शन देख लेते हैं, जो फर्स्ट वाला है वो फोर्थ के साथ जा रहा है, ये दोनों हैं, और जो सेकंड वाला है वो थर्ड के साथ जा रहा है, दोनों ही में दिया है, सेकंड के साथ ही ये आ गया सेकंड ऑप्शन, सी वाले का सेकंड इसमें है। तो फाइनली ये हमारे पास ऑप्शन आ गया। नेक्स्ट आते हैं tenth question, the number of amphoteric compounds among the followings are. जो एम्फोटेरिक कंपाउंड है बेरिलियम, अगर आप एस एम्फोटेरिक की बात करोगे तो बी का oxide and hydroxide, B E O and B E O H whole two. ऐसे एल्यूमिनियम क्योंकि डायगोनल रिलेशनशिप होता है तो A L two O three हो गया, A L O H whole three हो गया, एल्यूमिनियम के नीचे गैलियम वो भी हो जाएगा, G A gallium, G A two O three and G A O H whole three, gallium zinc Z N O, Z N O H whole two, lead, lead भी होता है, P B O, P B O H whole two. ये सारे एम्फोटेरिक के लिस्ट, ऑल दो एस एन भी एम्फोटेरिक होता है, S N O H whole two. तो इतने आप याद रखो, ये सारे एम्फोटेरिक हैं, कभी मिस नहीं होगा। तो इसमें खैर दो हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ एम्फोटेरिक कंपाउंड पूछा है तो टू लिख देंगे हम, ये बेसिक और ये बेसिक। नेक्स्ट आते हैं eleventh, पूछा है मैच कराना है, ठीक है, फ्लेम कलर। पहले तो फ्लेम कलर याद करना होगा, ये होता है क्रिम्सन रेड, क्रिम्सन रेड। इसमें क्लोराइड से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ इन मेटल आयंस का देखना होता है। जो मेटल आयन है एल आई का जो होता है क्रिम्सन रेड होता है, सो, सोडियम का होता है गोल्डन येलो, आरबी का होता है ब्लू, और ये भी थोड़ा सा, अ, डीप ब्लू, ये वॉयलेट की तरफ आ जाता है, ब्लू वॉयलेट वॉयलेट। अब इसके बेसिस पे पहले हम देखते हैं विबग्योर, सबसे कम जो वेवलेंथ होता है थर्टी सिक्स हंड्रेड एंगस्ट्रॉम, ये वॉयलेट का होता है, वॉयलेट का V I B G Y O R, red आ जाएगा सेवेंटी सिक्स हंड्रेड, अप्रॉक्स वैल्यू बता रहा हूँ एंगस्ट्रॉम पे। तो अब देख लो रेड साइड में, यानी ये इसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होनी चाहिए, रेड साइड में है, रेड की सबसे ज़्यादा है, तो इनमें से सबसे हायर वैल्यू को इससे हम मैच कराएंगे, ये रहा सबसे हायर वैल्यू। उसके बाद आता है येलो का, जैसे नेक्स्ट स्मॉलर वैल्यू है वो इस येलो के साथ जाएगा। उसके बाद आएगा ब्लू का, तो इसे नेक्स्ट अब बिगर वैल्यू है वो ब्लू के साथ जाएगा, और लास्ट वॉयलेट के साथ जाएगा। यही इसका मैच होगा, इस ढंग से हमने मैच किया वेवलेंथ का आइडिया लेके। तो अब देख लेते हैं कौन किसके साथ जाएगा। ए का टू इन दोनों में है, बी का ए का टू, बी का थ्री होना चाहिए, एक मिनट। अच्छा, तो हम टेंटेटिव करते हैं जो जो हमें आइडिया लग रहा है। नेक्स्ट सबसे ज़्यादा, उसके बाद yellow, golden yellow, A two, just a minute, B का अगर हम मैच कराएं तो कांट हेल्प, इसमें मैं हेल्पलेस हूँ, ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग ये आना चाहिए बट एक्चुअल, uh, मैच नहीं कर रहे हैं, so I am skipping this question. Now coming to the twelfth, the correct set of the following in, in which both pairs are correct order of melting point. Okay, कह रहा है कि दो सेट है, मेल्टिंग पॉइंट किसका ज़्यादा होगा। तो जो मेल्टिंग पॉइंट होता है it is proportional to lattice energy, ये लैटिस एनर्जी के प्रोपोर्शनल है, और लैटिस एनर्जी जो होता है ये proportional to Q one Q two by R, इसके प्रोपोर्शनल होता है। तो जिसमें आर का मतलब है R plus plus R minus, cation और एनायन का रेडियस का सम।
तो जिसका चार्ज ज़्यादा हो वो सबसे पहले ज़्यादा होगा। तो इन दोनों में देख लो, इस पर चार्ज ज़्यादा है, टू प्लस है, टू माइनस है, तो इसका तो खैर ज़्यादा होना ही है, तो ये तो वैलिड हो गया हमारे पास, ये करेक्ट हो गया। और दूसरा इनमें साइज़ हमें देखना होगा क्योंकि चार्ज तो दोनों पे सेम है, तो इसका साइज़ छोटा है, इसका आर प्लस भी, क्योंकि साइज़ यहाँ डिनोमिनेटर में अपीयर हो रहा है, तो जितना ये कम होगा उतना ही लैटिस एनर्जी ज़्यादा होगी, तो that's why L I F का ज़्यादा होगा, second option correct. Now next आते हैं और ये लास्ट क्वेश्चन है। Among the following the number of metals which can be used as electrode in photo electrical cell is. इसमें से फोटो इलेक्ट्रिकल सेल में किसको यूज़, देखो यूज़ तो सिर्फ इसको किया जाता है, लेकिन किसको हम यूज़ कर सकते हैं, तो इसमें ये याद रखना है आपको कि जो ग्रुप वन है L I N A K R B C S और ग्रुप टू है B M G C A S R B A, इतने एलिमेंट कोई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो नहीं करते हैं, no photo electric effect, photo electric effect show नहीं करते हैं। और ये जो एलिमेंट्स हैं यही शो करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, क्योंकि इनकी आयनाइजेशन एनर्जी कम होती है। तो दैट्स वाई ये तीन आएंगे, यहाँ पे थ्री हमें फिल करना होगा एक्सक्लूडिंग दिस। एक्चुअल में सिर्फ इसको यूज़ किया जाता है, लेकिन इन तीनों को हम यूज़ कर सकते हैं। तो this much in this video, thank you for watching.